जो लोग ऑप्शन ट्रेडिंग में नए हैं, option chain के अंदर Y and change in Y के बीच में बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं, तो इस वीडियो में उस कंफ्यूजन को क्लियर आउट करते हैं। मैं बेसिक से स्टार्ट करता हूँ। लेफ्ट साइड वाला एरिया है हम लोग का कॉल एरिया, राइट साइड वाला एरिया हम लोग का पुट एरिया। और कॉल एरिया में वाई ज़्यादा है तो मार्केट का सेंटीमेंट बेरिश है, अगर पुट साइड में वाई ज़्यादा है तो मार्केट का सेंटीमेंट बुलिश है। अभी समझ लेते हैं कि ये जो चेंज इन वाई है इसका क्या काम है। अभी एजम्पशन करते हैं, अभी स्ट्राइक प्राइस चल रहा है 17,050 और लेफ्ट साइड में हम लोग का वाई है two lakh forty four thousand, right side में भी सेम है, तो दोनों साइड में सेम है। तब हमें क्या देखना है, चेंज इन वाई। यहाँ पे देख रहे हैं 91,000 लोगों को लग रहा है कि मार्केट गिरेगा, डर के मारे वो लोग निकलना स्टार्ट कर दिया। और राइट साइड में पुट साइड में 2,04,000 लोग ऐड हो रहे हैं क्योंकि उनको लग रहा है 17,050 ऊपर ब्रेक करेगा। तो इस चीज को आप यहाँ पे देख सकते हो, जब मार्केट चल रहा है उस हिसाब से चार्ट एनालिसिस करके आप अपना पोजीशन कॉल या पुट साइड में बना सकते हो।